Hello guys, welcome back to another video आज हमारे सामने हैं the all new Hyundai Alkazar face वैसे कहने को तो यह Alkazar का facelift है बट Hyundai इस गाड़ी में काफी बढ़िया किन जिसकी यह गए जिसकी पता ही ने चल रहा है कि यह Hyundai की पुराने गाड़ी है जिसको Hyundai इने facelift दिया पुराने अलकाजार में को जितने भी कमिया मिलती थी उन सभी को Hyundai इस आलकाजार से निकाल दियो उसे साथ Hyundai इस गाड़ी में और भी बहुत सारी फिचर्स को add-on किया है आज कि इस वीडियो में इस गाड़ी का डीटेल में रिव्यू करने वाले अगर आप यूटे आलकाजान लेने की प्लाइन कर रहे हो तो आपको इसमें क्या क्या जीजे मिलने वाज वीडियो में आगे बनिते से पहले मेरे आथ से एक चोटी सी रिक्वेस्ट है अगर आप ऐसी बड़े आट फोटी वीडियो से दिगना चाहते हो तो इस वीडियो को लाइके चैनल को सब्सक्राइब ज़रू कर सो बनाइक सिदेरी किर करते है वीडियो को स्टार्ट तो वेरियंट की बात कीजिए तो करेंडिया अमरे सामने इस गाड़ी का इंक्तम टॉप एंड वेरियंट जिसमें आपको 1.5 लिटन का टर्गो इंग्जिन मिलता है और साहता ले DCD ट्रांस्मिशन के साथ आथ वैसे तो शुदाड़ी की टॉप वेरियंट की प्रैस अभी तक रिवील नहीं हुई है बर जैसी वो रिवील हो जाएगी मैं उसको इस वीडियो की कमेंट सेक्शन में पिन कर दूँग जैसी की गाड़े का टॉप एंड वेरेंट है इसमें आपको सभी फिजर्स मिलने वाले जो यूड़ाय को मिलते अब आप के कीबात की यहाँ पर आप पर वजाए शेम की मिलते जो यूड़ा में मिलते हैं जसे से पहला बोट को ऑपन करने का तैना अंगेन है वड़ का सब्सक्राइब ले काफ इस opening तरह विरिज Q прок 7 Google Danny के मिल जाते था एंपको सक कार्ड में काफी बडियाग जाते हैं रिए इस कार्ड में आपको led-DRS मिलते जो कि हमींकिक अच़क्टिंग वा ड्र है एंड या आज की टैप वर 95 आुगता न॥ी की सब्सक्राइब ले जिसमें से दो हाइब बिंपर दो लोग बिंपर चलती नेची के तरफ आपको इसलवर का बंबर मिल जाए जिसमें आपको टोप की प्लेस्मेंट नेकनेको मिल जाती है यहाँ पर आपको गलॉसी ब्लैक कलर की फिनिशिंग देकनेको मिल जाए इसमें मिड में आपको रेडार की प्लिश्मेंट डेकने को मिल जाए अगराली गाडी फ्रेंट से काफी यूनिक सी लगती है काफी डिफ्रेंट सी लगती है अधर आप इसको कंपेर करते हो पुराने वाली अलकाजार से वह बात लिए ग्राण्ड क्लिरेंस की तो इस गाडे में आपको 200 mm की ग्राणड क्लिरेंस मिलती सबस्ता अब बात करते है इस गाडे के साइट प्रोफायल की साइट से इस गाडे की एक चीज़ को ज़जादा है हाइलाइट हो रही है और विसमडक को बात की जाई टो यहां पर आपको यहां पर आपको यहां पर जो heak पर आपको बाद को मिलती है जिसमें आपको साइट LED indicators integrated टेखने को मिल जाएं जर्ण नीची तर्फ यहाँ पर आपको जहें camera की placement टेखने को मिल जाएं यहांपर आपको जहें DCT की batching मिलते हैं यह साइट में आपको glossy black color की wear a cleaning देखने को मिल जाएं जोके को most of the car's में इसको मैं आपको ओपने क्लोसर के बाद में दिखा दूँ तो बात कृट्टे के रियर प्रोफाइल सो रियर भी आपको इस कार्ड में टूटले डिफरेंट लुक मिलता है जब फर्स्टाइब आप इस कार्ड की रियर वे देखोगे ना आपको पता नहीं चलेगा कि यह ना यूटे की अलकाजार है इन शॉट कहने का मतलब यह है कि यहाँ पर आपको जे टोप्टाली डिफरेंट लुक मिलता है आपको यहाँ पर आपको जे रियर डिफरेंट लुक मिलता है यहाँ पर आपको जे अपनी वेरेंट की बैचिंग मिल जाएंगी आपको टर्बो की बैचिंग मिल जाएंगी नेजी तर्फ यहाँ पर आपको जे अपने रियर रिफलेक्टर्स जो है वो देखने को मिल जाते हैं एन एक्दम नीचे यहां पर आपकोजे अपनी डियो एक्जास्ट वह वो मिल चाहिए लेफ्ट साट में यहां पर आपकोजे अपनी फ्यूलीट मिल जाहिए जिसमें आपको 50 लिटर्स की फ्यूल टेंग एपसेटी मिल चाहिए तो सब बात करते हैं स्काड़ी की इंटिरियर सबसे बात विए सीट की तो यहां पर आपकोना ड्राइवर एक को पेसिंटर दोनों के लिए इलेक्ट्रिक सीट एडजेश्में देखने को मिल चाहिए जिसको आप इस तरह की से आगे पीछे कर सकते हूँ और इसको आप इस तरह की से रिक्लाइन भी कर सकते हैं और इक बा झालचा का अपन आपस्टैर को मिल चाहिए जर्फ में चाहिए और पर आपको जोए ब्लाऊड हो был कि प्रीश्में फिदिशिग मिल चाहिए जर्फ यहां पर आपको और खिकर पास थीटिशीयं मिल चाहिए जलेक्टी सेब क्रूस आपको आप्दी फिचर्श קर सांदियों और यहां से अपने जो instrument cluster है उसको भी adjust कर से और वह लेफ साइड में आपको voice, volume and mode के buttons मिल जाएगे और यहां से अपने जो infotainment system है उसको आप access कर से रेर में आपको silver कला की finishing साथ paddle shipters मिल जाएगे राइट साइड में यहां पर आपको जो brown कला की finishing मिलती है और यहां पर अपने जो mobile उसको प्रटखा सती हो निचे अपने black अलगे AC के events और यहां पर अपने auto start stop, traction control and parking sensors के button यहां पर आपको जे अपने hitlight leveler जो भी डिगरी को मिल जाएगे और यह है अपना push start stop button और बात की instrument cluster की तो यहां पर आपको fully digital instrument cluster मिल जाएगे राइट साय्ट में आपको speedometer मिल जाएगे, राइट सायट में यहां आपको 174-meter मिल जाएगे और उपर ए तर्स यह अपर आपको जे इंगे rocky seatbelt की indication लिकरी को मिल जाती है NYBD में आपको auto refilling की information मिल जाएगे साथ सार आपको navigation and TPMAS की Information मिल जाएगे तरह बात कि info statement system गी तो इस गाड में आपको ना से info statement system मिलता है जो कि आपको युटा की बूस्ट ओफ दा कास में मिल जाता है बड़ यहापर ना थोड़ा बहुत जो है डिफरेंस से हुऊ अपने layout भी जैसे आप on करेंगे यहापर आपको date and time display की होई देखने को मिल जाएगी यहापर आपको जाए map, navigation and phone वागिना की options जो है वो देखने को मिल जाएग और इसकी मदद से आप अपने जो instrument cluster है उसके layout को भी ना change कर सकते यहापर आपको layout पर क्लिक करना है एक दिन आपको एकदम दीजा आना है यहापर आपको जो है तीन options जो है वो देखने को मिल जाए इस पर आप A पर क्लिक करते तो यहापर आपको जो है कुछ इस तरीकी का अपना look जो है वो देखने को मिल जाता है बर दो जो सबसे में फीचर से वो एंडर और टो एने पर काल प्ले जो कि आपको वायर डिगिने को मिल चाहिए देनो वोरा डेश्पोर्ट पर यहाँ पर आपको जे ब्लेक, ब्लाव इन, सिल्वर कलर की फिनिशिंग मिल चाहिए पर जोए दो जोखे ब्लिखने के लिए जगा मिल चाहिए मिल में अपनी दो एसलिखे वेश्स मिलते है नेची दर्फ यहाँ पर आपको जे इन्फोटेंड वायर सिस्टम में इसलिख की डेकर को मिल चाहिए जो की पूरे आपको touch operated मिल जाएं सिवा इसके इधर net की बटन को छोड़का यहाँ पर आपको media, radio, navigation, setup बगेरा के options जो है वो रेक्री को मिल चाएंगे और वही नीची की तर्फ यहाँ पर आपको अपने normal इसकी controls मिल जाएंगे जो के अपने पूरे ही touch operated नीची दर्फ यहाँ पर कुझे 12W का charging socket और एक C-type charging port और USB port डिकरी को मिल चाएंगे साथ साथ यहाँ पर आपको यहाँ आपको wireless charging भी ओफर की gear drop की बात कि यहाँ पर कुझे काफी premium वाला gear drop मिलता जिसमें आपको park, reverse, neutral and drive के options मिल जाएंगे साथ साथ यहाँ से अपने जो gear shifting है उसको manually भी करसे यहाँ पर अपना mode selector जिसमें आपको मेर लिए 3 modes मिलते हैं जो है अपना sports, eco and normal जैसे sports mode में टालोगी वैसे यहाँ पर आपको 7 and 8000 की marking red में highlighted डिकने को मिल जाएं जो कि वैसे चोटी सी बात है वर डिकने में काफी बढ़या लग यहाँ पर आपको electronic parking brake मिल दी है देन है auto hold का button यहाँ पर आपको जैए view का button देखने को मिल जाएं जिससे के अपना 30 degree camera जो है वो activate हो जाए camera quality की बात किया तो यहाँ पर आपको जैए काफी बढ़या camera quality मिलती है जिसको operate करते वक्त यहाँ पर आपको जैए चोटा सा विल्लैक मैसुस नहीं हो वैसे camera quality के बारे भी आपका क्या कहना है comment आप ज़रू कर यहाँ से आप जो है zoom in and zoom out कर सकते हो इस बटन से अपने जो reverse camera उसको access कर सकते हैं वह reverse camera की quality भी आपको यहाँ पर मिल जाए आपको यहाँ पर आपको इसमें भी काफी बढ़या space मिल जाता है एन उसी साथ यहाँ पर ना आप इसको adjust भी कर सकते हैं glove box की बाते हैं यहाँ पर आप खुझे code glove box देखने को मिल जाएगा यहाँ पर आप खुझे ticket holder देखने को मिल जाएगा midway आपको electronic IRVM मिलता है यहाँ पर इस cardika sunglass holder and यह है अपने LED cabin light sunroof को open करना है तो आप इस button की तुरू अपने sunroof को open कर सकते हैं जिसमें आपको one tap open and one tap close का features मिल जाएगा and why sunroof की बात की जाए ना तो यह अपने ना इतने तक ही खुलती left side में यहाँ पर कुझे variety mirror मिल जाएगा and front में दोले side यहाँ पर कुझे twitter की placement देखने को मिल जाएगा and why पात के steering wheel के adjustment की तो यहाँ पर आपको सिर्फ tilt adjustment मिल दी देख बात के इस card के rear door panels की तो rear में सबसे पहले यहाँ पर कुझे curtain देखने को मिल जाएगा जो gap को सिर्फ अपने odd वाले आलकाजार में मिलता यह अपने silver कला की door handles and यहाँ पने rear power windows की controls ऐसासाथ यहाँ पर आपको आपको rear seats के ventilation की controls मिल जाएगा नेजे आपको bottle वागेना रखनी के लिए जगा मिल जाएगी and यहाँ पर speaker की placement यहाँ पर आपको black and brown तला की finishing की साथ captain seat जो है वो देखनी को मिल जाएगा जिसमें आपको दोनों में ही armless देखनी को मिल जाएगा and वह लेंगरूं की बात की जाएगा तो वह आपको coffee decent सा मिलता driver seat में आपको magazine order देखनी को मिल जाएगा यहाँ पर आपको यहाँ पर white का लखे ambient lighting देखनी को मिल जाएगा grab ender के पास यहाँ पर कुझे LED light देखनी को मिल जाएगा इन seats नेपको और एक काफी बढ़या चीज़ मिलते जो एड़ेस्टेबल अंडर थाए यहाँ पर आपको यहाँ पर कुझे अगे दो seats देखनी को मिल जाएगी और इससे आप इस तरह की से fold भी कर साब बात करते इस गाड़ के boot space के बारे अब boot space भी ना यहाँ पर कुझे काफ़ी decent सा मिल जाता है बट जब आप इस seats को ना fold करोगे ना तो यहाँ पर आपको जे और भी काफी बड़े बोट space मिल जाए rear passenger के लिए यहाँ पर आपको जे vents, seat type charging board and twing up holder देगनी को मिल जाता रवी rack set से आप speed को adjust कर सकते हूँ वहाँ पर भी आपको seat type charging board मिल जाता यहाँ पर आप कुछे boss का सब भूफर देगनी को मिल जाता है और इसके नीचे आप आप कुछे अपने step and amplifier देगनी को मिल जाता है और इस प्रेख भी वागेर आपको यहाँ पर नहीं मिल नहीं बलकि वह आपको इस गाड़ी के नीचे मिल दा सो दोस्तो यही थैक्स कारडी को आपक्विक्सर रिव्यू आपका के कहना यूटे आलकाजार के बारे भी वो कमेंट नाम ज़रू करने सो करते हैं अपने इस वीडियो पर यही पर हैं टैक्स वाते हैं इस वीडियो थैंक्यू सो